दिन रात मोदी के नाम जपने वाले पवन सिंह को मोदी के परिवार से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। भोजपुरी के तीन सांसद हैं, तीनों सांसद के Twitter आईडी के लास्ट में लिखा हुआ है बड़े बड़े सुनहरे अक्षरों में मोदी का परिवार। लेकिन बात करें पवन सिंह का तो ये पवन सिंह लिखे हैं, मतलब मोदी के परिवार का हिस्सा नहीं है। और दोस्तों हैरानी की बात तो ये है, बंगाल तो छोड़िए, उत्तर प्रदेश तो छोड़िए, बिहार के किसी राज्य में अब बहुत ज्यादा चांसेस है कि bjp टिकट नहीं देगी। और इन सब में सबसे अहम सवाल, क्यों नाराज हो गई bjp? आखिर वो 12 घंटा में ऐसा क्या हुआ जो पवन सिंह को टिकट वापस करना पड़ा? अब पवन सिंह क्या करने वाले हैं, आइए आज की इस वीडियो में सच गहराई से समझते हैं।
पवन सिंह सियासत में आना तो चाहते थे, मगर bjp ने उन्हें किनारे कर दूसरे दलों के लिए भी मुश्किल कर दिया।
कुछ भी होगा हम आप लोगों से शेयर जरूर करेंगे, अभी थोड़ा होल्ड रखिए।
पवन सिंह तो मौगा निकला जी, ये तो मौगा निकला।
दोस्तों जब पवन सिंह ने पहली बार चुनाव लड़ने से मना करने वाला पोस्ट Twitter पे डाला तो समझना बड़ा मुश्किल हो रहा था कि भाई क्या वजह है ऐसा जो पवन सिंह मना कर दिए। नहीं नहीं, यही पवन सिंह है ना जो जिम से इतना ज्यादा खुश होकर मिठाई बांट रहे थे, Twitter पे नंदन अभिनंदन कर रहे थे मोदी जी का, और अचानक से ऐसा क्या हो गया जिसके वजह से कहते हैं कि हम चुनाव ही नहीं लड़ेंगे। मतलब इतने बड़े पावर स्टार हैं क्या कि मोदी जी का टिकट लौटा दिए। दोस्तों भी यही गुत्थी सुलझाने में जनता लगी थी, तब तक 4 मार्च 2024 आ जाता है। एक और bjp के नेता है उपेंद्र रावत, इनको जब टिकट मिलता है बहुत खुश हो जाते हैं। ये भी bjp को नंदन अभिनंदन चंदन करते हैं, मंदिर में जाके पूजा करते हैं और सभी नेताओं का बहुत ज़्यादा आभार व्यक्त करते हैं। फिर अचानक से ये भी Twitter पे पोस्ट करते हैं कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और उस समय तक नहीं लड़ेंगे जब तक हम निर्दोष साबित नहीं हो जाते हैं। अब इनका समझने का कोशिश कीजिए कि दोष क्या है। दोष ये है कि ये एक दिन विदेशी महिला के साथ होटल में पकड़े गए थे, होटल में अश्लील गंदा वीडियो वायरल हो गया था और जैसे ही इनको टिकट मिलता है विपक्ष वाले लोग कहने लगते हैं कि वाह मोदी जी के क्या उच्च विचार हैं, बताइए ऐसे लोगों को टिकट दे रहे हैं जो महिलाओं के साथ रंगे हाथे पकड़े गए हैं। और जैसे ही उपेंद्र रावत का टिकट जो है वो कैंसिल होता है तब हम लोग को मामला पवन सिंह वाला भी पानी की तरह साफ हो जाता है कि बंगाल में किस तरीके से इन्होंने लड़कियों को, औरतों को ऑब्जेक्टिफाई किया था, जिसके वजह से पवन सिंह को bjp पार्टी नहीं कहा। महानुभाव पावर स्टार जी, आपको टिकट तो दे दिए लेकिन आपके नाम के आगे जी नहीं लगाए, इसलिए अगली बार जब हम आपके नाम के आगे जी लगाएंगे उसके बाद आपको टिकट देंगे। और power star Pawan Singh post करते हैं कि किसी कारणवश हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और यहाँ पे मामला पानी की तरह साफ हो जाता है कि पवन सिंह इसलिए चुनाव नहीं लड़ेंगे क्योंकि बंगाल की औरतों के लिए, लड़कियों के लिए बहुत गंदे गंदे गाने पवन सिंह ने गाए हैं। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, चलो आसनसोल तो गया तो गया, पवन सिंह तो हमारे बिहार के शेर हैं, बिहार में उनको टिकट दिया जाना चाहिए bjp के द्वारा। दोस्तों ज्यादा हैरानी की बात नहीं है कि पवन सिंह ने सिर्फ बंगालियों के लिए ही नहीं, बिहार में भी ऐसे ऐसे खूबसूरत खूबसूरत बेस्ट बेस्ट गाने गाए हैं जिसके लिए bjp जरूर इस पे भी सोच विचार करेगी कि इनको बिहार में कहां से टिकट देना है। और bjp से चुनाव लड़ने का चांसेस अब बहुत ज़्यादा कम है, जिस तरीके से विवाद में रहने के वजह से गौतम गंभीर भी कह रहे हैं कि नहीं नहीं, अब हमको राजनीति में इंटरेस्ट नहीं है, हम क्रिकेट में ही रहेंगे। उपेंद्र रावत का कहानी आपने सुन ही लिया, पवन सिंह का कहानी आपने सुन ही लिया, बृजभूषण सिंह महिला पहलवान से जो मामला हुआ था इनका भी टिकट अभी होल्ड पे ही है। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि बिहार में पवन सिंह को कहाँ से टिकट मिलेगा। दोस्तों इतना सब कुछ होने के बाद पवन सिंह के पास तीन विकल्प बचा है। सबसे पहले तो अपने पसंदीदा क्षेत्र से निर्दलीय चुनाव लड़ जाएं और कमाया हुआ हार्ड अर्न मनी जो है उसको फूंक दें। जीत गए तो बहुत अच्छा, हार गए तो फिर से भोजपुरी का गाना है ही। उसके बाद दूसरा ऑप्शन आता है जेडीयू, यानी कि नीतीश कुमार की पार्टी से चुनाव लड़ेंगे और अभी हाल ही में भी मुलाकात भी किया था। अब आखिरी और तीसरा, हिंदू हृदय सम्राट पावर स्टार पवन सिंह को rjd से चुनाव लड़ जाना चाहिए और बात करना चाहिए रोजगार के बारे में, बात करना चाहिए हॉस्पिटल के बारे में, बात करना चाहिए हाँ मंदिर बनवा दिए, इससे अच्छा इतना अच्छा हॉस्पिटल बनाए रहते, इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाए रहते, और तब जाके पवन सिंह का सांसद बनने में कहीं से कोई गोटी फिक्स होगा। तो यहां पे समझने वाली बात यह है कि पवन सिंह के राजनीतिक करियर का अब हो चुका है the end. अब कोई चमत्कार ही होगा जो पवन सिंह को bjp से टिकट दिलवा पाएगा, या फिर अब कोई चमत्कार ही होगा जिसके वजह से पवन सिंह सांसद बन पाएंगे। और हाँ, इतना बात हमको भी समझ में आता है कि पवन सिंह के साथ जो टीम वाले लोग रहते हैं वो उनके साथ फोटो खिंचाने के लिए, रील बनाने के लिए, पैसे कमाने के लिए और अपना नाम बनाने के लिए रहते हैं। पवन सिंह के छवि को किस तरीके से सुधारा जाए उनसे उनको घंटा फर्क नहीं पड़ता है। बस भैया सांसद बन जाए, उनके बगल में गाड़ी में बैठे और देम मलाई पे मलाई चापें। क्यों हम ये बात कह रहे हैं वो हम आपको समझाते हैं। पवन सिंह ने बंगलिनिया पे गाना गाया था। पवन सिंह को बंगाल से चुनाव लड़ना था, ये बात बहुत पहले से पता था। विपक्ष जब एक्टिव नहीं था तो इतना छोटा सा काम तो करवाया जा सकता था कि पवन सिंह ने जितने भी बंगलिया पे गाना गाया है उसके थंबनेल को चेंज करवा दिया जाए ताकि 90% प्रॉब्लम का वैसे ही सॉल्यूशन हो जाता। चलिए वो गलती हो सकता है, किसी से भी छूट सकता है, हम मानते हैं। लेकिन आपको याद होगा पवन सिंह ने बिहार तक पे एक इंटरव्यू दिया, उनसे मुद्दा पूछा गया कि चुनाव में आपका मुद्दा क्या है। पवन सिंह नहीं बता पाए और बुरे तरीके से पूरे बिहार सहित इंडिया में ट्रोल हुए। अब कायदे से टीम का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको एक स्क्रिप्ट तैयार करके याद करवाया जाए और बताया जाए कि अगर आपसे कोई विचारधारा पूछे, मुद्दा पूछे तो आपको इस तरीके से जवाब देना है। ऐसा ही होता है ना। पवन सिंह फिर इंटरव्यू देते हैं, फिर उनसे पूछा जाता है आपका विचारधारा क्या है। दो लाइन में अगर पवन सिंह का विचारधारा समझना होगा तो क्या समझेगा लोग, तो पवन सिंह का जवाब सुनो आप।
की विचारधारा क्या है?
मैं bjp परिवार का एक सिपाही हूं, हिस्सा हूं।
वो अलग पार्टी से हैं, इसलिए मैंने बोला कि हमारा विचार अलग है।
सोशल मीडिया पे पूरे हिंदुस्तान में इतना ज्यादा पवन सिंह का बेइज्जती होना, bjp परिवार से बाहर निकाल देना, मिला हुआ टिकट कैंसिल हो जाना, इतना सबके बावजूद भी आपको कुछ नमूने आके इंटरनेट पे बताएंगे कि पवन सिंह ने लकीर खींच दिया है, पवन सिंह ने बहुत बड़ा रिकॉर्ड बना दिया है। लेकिन सच तो आपने आज की इस वीडियो में देख लिया। दोस्तों पूरा बिहार चिल्ला चिल्लाए कहता है प्लीज गंदा गाना मत गाइए, प्लीज लड़कियों के अंग का वर्णन गंदे तरीके से अपने वीडियो में मत कीजिए। बहुत ज्यादा लोग जब हल्ला करने लगते हैं तो भोजपुरी के सुपरस्टार को लगता है वाह ये तो मेरे गाने के बारे में बात हो रहा है, अब हम और गंदा गाना गाते हैं, खूब वायरल होगा। और भोजपुरी के सुपरस्टार ऐसा गाना लेके आते हैं होली में। जब कामयाबी के शिखर पे पहुंचिएगा तो आपको भोजपुरी का हाई लगेगा और पहना हुआ मुकुट आपको वापस कर देना होगा। इस तरीके का बद्दुआ अगर आप भोजपुरी से लेते हैं तो। खैर आप फैन हैं, आप इस बात को नहीं समझेंगे। यहां भी आपको पवन सिंह का पावर ही नजर आएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।